हेलो नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ सिंह है और आप देख रहे हैं current affairs powered by Adda247। बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है भारत के defense sector से और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इनॉग्रेट कर दिया है Tata Airbus फैक्ट्री को, जो कि भारत की defense manufacturing को स्ट्रॉन्ग करेगा। और एक्सपेक्टेड है कि इसके तहत जो पहला indigenous aircraft होगा वो आपका 2026 तक कंप्लीट हो जाएगा। उस aircraft का नाम है C295 aircraft। ये पूरी तरीके से इंडिजियस, इंडिजिनियसली बनेगा और Make in India campaign के तहत बनेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि अगर हम अभी बात करें तो C295 aircraft के फीचर्स क्या हैं, इसको समझने से पहले इस वक्त आपको समझना होगा कि जो स्थिति है, हम जियोपॉलिटिकल स्थिति की बात कर लें, बहुत अच्छी नहीं चल रही है, ठीक है। चाहे रशिया यूक्रेन की बात कर लें, वहां पे क्राइसिस चल रहा है, मिडिल ईस्ट में क्राइसिस बढ़ता चला जा रहा है और डर है कि ये जो क्राइसिस है कहीं ये एक फुल फ्लेज वॉर में ना हो जाए। प्लस आप सबको पता है कि चाइना और भारत के रिलेशंस या चाइना, भारत और पाकिस्तान के रिलेशंस किस तरीके से, हालांकि एक अच्छी चीज़ ये हुई है कि डिसएंगेजमेंट हो रहा है एलएसी पर। और अब ये देखते हैं कि अब देखिए बात यह है कि चाइना के डिसएंगेजमेंट प्रोसेस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है, कल को वो अग्रेशन कर सकता है, जैसे 2020 में अचानक से कर दिया था या जैसे 2017 में डोकलाम पर कर दिया था, डोकलाम इशू कर दिया था। इस तरीके के क्राइसिस बीच-बीच में चाइना करता रहता है सो that वो अपनी एक पावर डोमिनेंस दिखा सके भारत को, ठीक है। और पाकिस्तान का आपका एटीट्यूड पता ही है। और ऐसे में अगर हम अभी प्रेजेंट बात करें तो डिफेंस इक्विपमेंट जो है वो हम ज्यादातर एक्सपोर्ट यानी कि बाहर की देशों पर डिपेंड है। तो इस वजह से कल को अगर कोई ऐसी स्थिति बनती है, कुछ ऐसी क्राइसिस हो गई चाहे एलओसी पे या एलएसी पे, तो ऐसे में अगर सप्लाई डिसरप्शन है तो वो भारत के डिफेंस के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। इसी वजह से जो भारत का थिंक टैंक है, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उनकी यही सोच है कि ज्यादा से ज्यादा करके हमें डिफेंस इक्विपमेंट्स मैन्युफैक्चरिंग करने हैं, भारत में ही मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। और इसके दो फायदे होंगे, एक तो भारत की manufacturing sector बूस्ट होगी, साथ ही साथ भारत उस इंडिजीनियस प्रोडक्ट को, उस इंडिजीनियस डिफेंस इक्विपमेंट्स को दूसरी कंट्रीज को भी एक्सपोर्ट कर सकेगा। तो एक ही तीर से दो निशाने हो जाएंगे, एक तो भारत की मैन्युफैक्चरिंग स्ट्रांग होगी, प्लस भारत का इंपोर्ट बिल कम होगा, प्लस भारत के जो, अ, डिफेंस इक्विपमेंट्स के लिए डिपेंडेंसी है दूसरे कंट्रीज पर, स्पेशली रशिया पर, ठीक है, स्पेशली रशिया पर, वो कम होगी। और साथ ही साथ जब भारत दूसरी कंट्रीज को एक्सपोर्ट करेगा, एक्सपोर्ट करेगा तो ऑब्वियसली बात है इंडियन इकोनॉमी बूस्ट होगी, प्लस जो रुपी है, ठीक है, रुपी भी इंटरनेशनल मार्केट में फैलेगा। भाई ये जो डी डॉलराइजेशन टर्म है, या जो आपके दिमाग में आता होगा कि डॉलर इतना स्ट्रांग क्यों, डॉलर इतना स्ट्रांग इस वजह से है क्योंकि हर देश को, हर देश में आपको डॉलर मिल जाएगा, क्योंकि यूनिवर्सल करेंसी है वो। तो अगर हमें डॉलर की डिपेंडेंसी खत्म करनी है तो रुप, और रुपी की वैल्यू अगर बढ़ानी है इंटरनेशनल मार्केट में, तो जितना ज्यादा भारत एक्सपोर्ट करेगा उतना ज्यादा रुपी भी इंटरनेशनलाइज्ड होगा। तो इस वजह से कई सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं अगर ये मैन्युफैक्चरिंग इसी तरीके से स्ट्रांग होती रही तो। अब बात करते हैं कि C295 इसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं।
ठीक है, अब ये एक वर्सेटाइल आपका all weather military transport aircraft है, पूरी तरीके से भारत में मैन्युफैक्चरिंग होगा Make in India के तहत, ठीक है, Make in India के तहत। इसका जो प्राइमरी यूज है, जो मेन ऑब्जेक्टिव है, वो है आपका कि टैक्टिकल मिलिट्री ट्रांसपोर्ट और सिविल मिशंस, जैसे मेडिकल इवैक्यूएशन हो गया, सर्वेलांस हो गया, क्योंकि बहुत बार क्या होता है ना कि कुछ टारगेटेड कैंप्स हैं, अब जो जो हमारे आर्म फोर्सेस होते हैं ना वो डायरेक्टली वहां पे अटैक नहीं कर देते, वहां पे कंफर्म करना रहता है, सर्वेलांस करना रहता है। तो इसी वजह से डिफेंस इक्विपमेंट्स में भी ना दो तरीके के दो तरीके के वेपन्स होते हैं, एक सर्वेलांस में बहुत अच्छा रहे, दूसरा आपका टारगेटिंग के लिए है, टारगेट करने के लिए या, या अटैक करने के लिए। तो ये आपका सर्वेलांस बेस भी काम आएगा और साथ ही साथ आपका ट्रांसपोर्ट aircraft में भी काम आने वाला है, ठीक है। और मेडिकल इवैक्यूएशन और सर्वेलेंस में भी इसका बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है। कैपेसिटी की बात करें तो ये आपका 71 ट्रूप्स या आपका 50 पैराट्रूपर्स को पैराट्रूपर्स को ये आराम से कैरी कर सकता है। पेलोड की बात करें तो मैक्सिमम पेलोड 9.25 टन है, which is a very good amount. Range की बात करें तो ये आपका 2055 किलोमीटर तक इसकी रेंज है, वो भी फुल्ली लोडेड। जब पूरी तरीके से फुल्ली लोडेड रहेगा ये ना, पूरा इक्विप्ड बेस रहेगा जब ये aircraft, उसमें सारी इक्विपमेंट्स रहेंगे, उसके बाद भी जो रेंज है वो आपका 2055 किलोमीटर है। और टू प्रैट और Whitney P W one two seven six आपका टर्बो प्रॉप इंजन भी लगे हुए हैं, which is a very strong engine. तो अगर हम फीचर्स की बात करें तो अपने में एक ये डेडली aircraft है और अगर ये पूरी तरीके से प्रिपेयर्ड होगा तो defense sector में बहुत ज्यादा मजबूती देगा। इसी चीज को प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी ट्वीट करके भी बोला। The aircraft complex in Vadodara will ensure job opportunities for several of India's talented youth. Obvious सी बात है, जब भारत में manufacturing होगी तो जब manufacturing सेटअप होती है, ठीक है, तो वहां पे अगर इंडस्ट्री लगेगी तो इंडस्ट्री जब लगेगी तो प्रोडक्शन की डिमांड आएगी, जब प्रोडक्शन की डिमांड होगी तो ऑब्वियस सी बात है लोकल यूथ को एम्प्लॉय किया जाएगा, जब लोकल यूथ को एम्प्लॉय किया जाएगा तो सप्लाई बढ़ेगी, सप्लाई बढ़ेगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ेगी, और रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ेगी तो फिर जो ये पैसा है ना ये पॉजिटिवली मार्केट में सर्कुलेट होता रहता है। इसी वजह से भारत को अगर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में, या हम कहते हैं कि हमें 2047 तक डेवलप्ड कंट्री या विकसित भारत बनना है, तो उसका सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है मैन्युफैक्चरिंग। जब तक भारत मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरिंग को स्ट्रांग नहीं करेगा, खुद को खुद को इंडिपेंडेंट नहीं करेगा, डिपेंडेंसी खत्म नहीं करेगा, चाहे वो चाइना पे हो चाहे वो दूसरी वेस्टर्न कंट्रीज पे हो, तब तक भारत विकसित विकसित कंट्री की राह पर या विकसित देश की राह पर नहीं चल पाएगा। सो मैन्युफैक्चरिंग हर तरीके से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से तरह तरह के initiative, चाहे हम आत्मनिर्भर भारत की बात कर लें, हम Make in India की बात कर लें, और हर सेक्टर में अगर हम मेडिकल की बात करें, हम डिफेंस की बात करें, हर जगह जो है ये चीजें, इन चीजों पर काम किया जा रहा है। तो इसमें जो पांच इंपॉर्टेंट गेम चेंजर है, पहली तो आपको बता चुका हूं कि Make in India प्रोजेक्ट है। फ्लीट अपग्रेड की बात करें तो ये जो आपका C295 aircraft है किसको रिप्लेस करेगा, ये आपका एवरो 748 aircraft को रिप्लेस करेगा। और ऑब्वियसली बात है जब रिप्लेस हो रही, जब भी रिप्लेसमेंट होती है तो इंप्रूव्ड कैपेबिलिटीज के साथ ही आ, आपका रिप्लेसमेंट की जाती है। फिर टेक और स्किल डेवलपमेंट की बात करें तो ये आपका टाटा और एयरबीस एयरबस के बीच में एक ये कोलैबोरेशन है। इकोनॉमिक इंपैक्ट बहुत बड़े लेवल पर अगर इस तरह की बड़ी manufacturing कॉम्प्लेक्स या इंडस्ट्री सेटअप होती है तो बहुत बड़े अमाउंट पर जॉब जनरेट होती है। प्लस अगर हम ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि वर्सेटाइल aircraft है, आपका शॉर्ट और rough air strikes aiding diverse military missions, हर तरह में ये काम आने वाला है। तो हर तरीके से ये पूरी तरीके से गेम चेंजर है भारत की इकोनॉमी के लिए भी, भारत के डिफेंस इक्विपमेंट्स के लिए भी, हर तरीके से, ठीक है। ये C295 है, मैं आपको बता चुका हूं कि 2026 तक ये पूरी तरीके से एप्लीकेबल रहेगा। 15,000 हाई जॉब स्किल्स एक्सपेक्टेड है कि जनरेट होंगे, 10,000 इनडायरेक्ट जॉब्स, ठीक है, एक तो आपका डायरेक्ट जॉब्स है 15,000, फिर 10,000 डायरेक्ट जॉब्स इनडायरेक्ट जॉब्स होंगी अगले 10 साल में। तो ये आपका जो एयरबस फैक्ट्री आपका जो इनॉग्रेट हुई है, ठीक है, जो tata Airbus फैक्ट्री जो इनॉग्रेट हुए, इससे ये सारी चीजें एक्सपेक्टेड हैं कि C295 aircraft तो बनेगा ही बनेगा, ठीक है। Make India make in India programme है, वर्सेटाइल एंड एफिशिएंट है, इंडियन भारत की पूरी तरीके से टेक्नोलॉजी है, जॉब्स क्रिएट होंगे, डायरेक्टली जॉब्स भी क्रिएट होंगे, इनडायरेक्टली जॉब्स भी क्रिएट होंगे, इंडस्ट्रियल फुटप्रिंट भी बढ़ेगा, ठीक है, और aircraft की मात्रा भी बढ़ेगी। तो हर तरीके से बहुत ज्यादा फायदेमंद है भारत के लिए ये जो inauguration हुई है। तो अगर मैं आपको ये tata aircraft complex की बात करूं, अच्छा ये कहां पर हुई, वडोदरा में हुई, कभी कभी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो manufacturing से लेके असेंबली, टेस्टिंग, डिलीवरी, मेंटेनेंस सब कुछ भारत में होने वाला है। C295 यहीं बनेगा, ठीक है, यहीं मैन्युफैक्चर होगा, यहीं पे असेंबली होगी, यहीं पे टेस्टिंग होगी, डिलीवरी यहीं, मेंटेनेंस सब कुछ C295 का यही होगा, पूरी तरीके से भारत में बनेगा ये। पहली डिलीवरी एक्सपेक्टेड बता चुका हूं सितंबर 2026 तक, और इसके तहत 40 aircraft बनेंगे, ठीक है। ये जो आपकी फैक्ट्री वडोदरा में सेटअप हुई है tata aircraft complex, इसके तहत 40 aircraft जो हैं वो साल 2031 तक, अगस्त 2021 तक एक्सपेक्टेड है कि 40 aircraft जो हैं वो बन जाएंगे। और ये कोलैबोरेशंस की बात करें तो इसमें टाटा, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, भारत डायनेमिक्स और प्राइवेट एमएसएमईज भी इंक्लूडेड हैं। और 56 295, ठीक है, 56 C295 aircraft पूरी तरीके से रेडी हो जाएंगे साल 2021 तक। तो बहुत ही एक बड़ा अचीवमेंट होगा इन टर्म्स ऑफ फ्लीट, ठीक है। अगर हम ग्लोबल एडॉप्शन की बात करें C295 का, तो स्पेन इसे इस्तेमाल करता है, ठीक है, पोलैंड इस्तेमाल करता है, ब्राजील बहुत हाई लेवल पर इसे इस्तेमाल करता है एंड आपको इजिप्ट में भी देखने को मिल जाएगा। सो, एक ये हाई डिमांडेड aircraft है, भारत अगर इसे manufacturing करेगा तो जॉब्स भी क्रिएट होंगी, साथ ही साथ इसको एक्सपोर्ट भी किया जा सकता है। तो ये थी पूरी news. I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। आ, हर तरीके से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके की इंटरनेशनल डोमेस्टिक डेवलपमेंट्स आपको आसान भाषा में कम समय में यहाँ पे इस चैनल पर मिलती है। वीडियोस अच्छी लगती है तो वीडियोस पे लाइक किया करिए, शेयर किया कीजिए और कमेंट जरूर से किया कीजिए। मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।